नमस्कार मेरिया और आप देख रहे हैं डॉक्टर साहिब आज हमाई साथ मौझूद है बिहार की जाने मानी यूरोलोजिस्ट डॉक्टर राजिस्तिवारी डॉक्टर साहिब पतना के IGIMS पे प्रोफेसर और चोडी है तो डॉक्टर साब बहुत-बहुत स्वागत है आपके मारे चैनल में जाग आना तो बहुत कोई गंभीर बात नहीं है यूजवली जब कोई इंफेक्शन होता है तो उसमें जाग आ सकता है तो हम लोग पहले कोई पिसाब के ये मरीज सिकायत करता है कि हमें जाग आ रहा है तो हम लोग यूरीन टेस्ट कर लेते हैं और उससे पता चल जाता है क कोई खराबी है की नहीं है लेकिन ये कोई बहुत गंभीर समस्या का सुचक नहीं है और पिसाब में बलड आना बिलकुल ये बहुत ही गंभीर लक्षन है और पिसाब में ही नहीं सरीर के किसी भी हिस्से से खून आये तो उसको गंभीरता से लेना चाहिए कई बार ऐसा हम लोग देखा है कि लोग खून आता है कहीं दवा करा लेते हैं और कुछ दिन के लिए ठीक हो जाता है और फिर होता है और बाद में पता चलता है कि ये किसी प्राणगातक बीमारी से सफर कर रहे थे और समय रहते इन्होंने देर कर दी चुकि पिसाब में जब भी खून आता है तो ये इंफेक्शन से भी आ सकता है स्टोन की प्रिजन्स में भी आ सकता है अगर कहीं पत्थर हो जाए किड्नी में पत्थर हो जाए, पिसाब के थैले में पत्थर हो जाए, लेकिन इसके कुछ ऐसे भी कारण है, जो बड़े अच्छे कारण नहीं है, जो प्रानगातक कारण है, जैसे कैंसर, पिसाब के नली में, पिसाब के थैले में, या किड्नी में, कहीं भी कर कैंसर होगा, त तो उसका मुख लक्षन पिसाब में रखताना है। और जैसा कि हम जानते हैं कि कैंसर अगर अरली स्टेज में पकड़ा जाए तो पुर्ण रूप से मरीज ठीक हो सकता है। लेकिन अगर एडवांस स्टेज में पकड़ा जाए तो इलाज में खर्चा भी जादा होता है और वो पुर्ण रूप से कभी ठीक नहीं हो सकता है। इसलिए हम आपके चैनल के मादधम से ये जरूर बताना चाहेंगे कि जिस किसी व्यक्ति को भी पिसाम में खुनाए तो उसको इसे गंभीरता से लेना चाहिए और पूरी जाच करा के अस्वस्त हो जाना चाहिए कि ये किसी गंभीर कारण से बीमारी का लग्षर नहीं है। इसको जरूर रूल आउट कराना चाहिए और ये भी मैं बताना चाहूँगा आपके चैनल के मादधम से कि हमारे जो किड्नी का जो कैंसर है मुत्रासय का जो कैंसर है इसका एक मुख्य कारण तंबाकू का सेवन है और हम सब लोगों से आग्रह करेंगे जो इसका सेवन कर र बिमारियों को जन दे सकता है अगर इसका सेवन नियमी तुप से किया जाए तो इसके अलावा देखा जाए तो अगर इलाज की बात कर ले तो इलाज में जैसे कि आपने बताया कि कैंसर हो सकते है या फिर तो किड्नी से जूरी भी बिमारिया हो सकती है या फिर और किसमें टेस्ट की बात कर ले तो टेस्ट किस तरीके से चिए रिकुल जैसे एक तो पिसाम में अगर ब्लड आता है तो कोई भी आदमी देखके अपने समझ जाता है कि हमारे पिसाम इंखोना रहा है लेकिन यूरीन कर टेस्ट कराते हैं रूटीन कल्चर कराके देख लेते हैं कि यह कारण तो नहीं आ रहा है लिकिन इसके बाद फिर और भी टेस्ट कराना चाहिए जिसे अल्टरा साउंड आजकल तो बहुत ही कॉमन टेस्ट हो गया है और सब जगा उपलब्द भी है सरकारों सरकारी एस्पतालों में भी उपलब्द है तो अल्टरा साउंड कराके एक स्क्रीनिंग टेस्ट जरूर हो जाता है कि इनको कैंसर है की नहीं और अगर लगता है कि कैंसर है तो फिर और भी एडवांस टेस्ट जैसे सीटी स्कान, एमाराई कराके हम लोग कंफर्म करते हैं कि ये कैंसर से और कैंसर के किस से स्टेज से पीडित है कोई वेक्ति तो इसके साथ इलाज के साथ किसी तरह का बचाव भी करने की जरूरत है जैसा कि मैंने बताया कि वेक्ति को पानी का सेवन प्रयापत मातरा में करना चाहिए खान पान में तमाकू का सेवन नहीं करना चाहिए चाय और अलकोहल का सेवन नहीं करना चाहिए ताजी, हरी सबजी, फल का सेवन जादा करना चाहिए, नॉन विजिटेरियन डायट बहुत कम ही करना चाहिए, जादा इसका उपयोग नहीं करना चाहिए और exercise करना चाहिए ये सब अगर करेंगे योगा करेंगे exercise करेंगे ताजा भोजन और हरी सबजी का सेवन जादा करेंगे तमाकू का सेवन नहीं करेंगे अल्कोहल का सेवन नहीं करेंगे तो आप स्वस्त रहेंगे और आप इन रोग उसे मुक्त रहेंगे तो शुक्रिया डॉक्टर साब जो आपने जानकारी दिये उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो आप डॉक्टर राजेस दिवारी को सुन रहे थी जिनुरीती सारी जानकारी हमारे साथ साजा की है इस विशे में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर जरू बताएं चानल को सब्सक्राइब करें, फेस्बुक पेज को लाइक करें साथ ही डॉक्टर साहिब से आपके क्या सवाल है हमें कमेंट कर या मेल के माध्य हम से भी है सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया